असराम लेकम, आज आपको नोटेला फिल्ड चोकलेट बनाना सिखा रहे हैं, जिसके लिए 200 ग्राम चोकलेट ली है, आप मिल्क या डार्क कोई भी चोकलेट यूज कर सकते हैं, नोटेला हस्वे जूरत और एक सिलिकोन मॉल्ड लिया है, जिसमें हम चोकलेट को सेट करेंगे आप अपनी इपसान का कोई भी डिजाइन ले सकते हैं, चोकलेट को डबल बॉयलर पर मेल्ड कर लेंगे, डबल बॉयलर का मतलब है कि एक पैन में पानी को गरम कर लें, इस पर एक बोल राक दें और इसमें चोकलेट डाल कर मेल्ड कर लेंगे, चोकलेट को सिलिकोन मोल्ड में डाल दिया है, आप इसको उल्ट कर देंगे, और जितनी एक्स्रा चोकलेट है उसको नकाल देंगे, मोल्ड को कलीन कर लेंगे, अब इसको 20 मिंट तक फ्रीज में ठंडा होने के लिए राक देंगे, चोकलेट सेट होगी है, अब इसमें नोटेला की फिलिंग करेंगे, नोटेला को हमने एक पाइपिंग बैग में डाल दिया है, अगर आपके पास पाइपिंग बैग नहीं है तो आप सिंपल चमच के साथ पीज को फिल कार सकते हैं, नोटेला को डाल दिया है, अब इसको हलका सा टैप करेंगे, अब इस पर दुबारा मेल्ट की हुई चपलेट डाल देंगे, अब दुबारा इसको हलका सा टैप करेंगे, और जितनी एक्स्ट्रा उपर चकलेट है इसको भी उतार देंगे, चोकलेट को दुबारा 20 मिंट के लिए फ्रिज में ठंडा होने रख देंगे, चोकलेट सेट हो गी है, अब इसको मोल्ड से निकाल लेंगे, करेंगे, नोटेला फिल्ड चोकलेट को निकाल लिया है, आप इसको काटके आपको दिखा देते हैं, नोटेला फिल्ड चोकलेट तयार है, आएंदा वीडियो में आपको बहुत सारे फ्लेवर चोकलेट के बनाना सिखाएंगे, आप इसको जरूर ट्राइ कीजेगा और बताएगे आपकी नोटेला फिल्ड चोकलेट कैसी बनी, अगर आपको रेस्पी अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना मुले, आला हाफीज,